हेलो बच्चों, चलिए एक न्यूमेरिकल करते हैं। न्यूमेरिकल के अंदर प्योर सिलिकॉन की बात हो रही है। Pure silicon at 300 kelvin has equal electron density and hole density, concentration of 1.5 into ten to the power 16 per cubic meter. तो जो हमें दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है कि भैया number density of electron, number density of hole और number density of intrinsic charge carrier, ये जो है ये 1.5 into ten to the power 16 पर क्यूबिक मीटर है। यहाँ पे प्योर semiconductor की बात हो रही है। इन intrinsic semiconductor. अब इसके बाद में डोपिंग की जाती है। Doping by indium increase number density of hole to 4.5 into ten to the power 22 पर क्यूबिक मीटर। अब ये कह रहा है क्योंकि अब डोपिंग करती गई है तो डोपिंग करती गई है तो अब कौन सा केस हो गया है, एक्सट्रिंसिक semiconductor. तो अब ये एक्सट्रिंसिक semiconductor हो गया है और एक्सट्रिंसिक semiconductor के अंदर नंबर डेंसिटी ऑफ होल जो है वो आपको बताई जा रही है कि भाई 4.5 into ten to the power 22 पर क्यूबिक मीटर हो गई है। तो एक्सट्रिंसिक semiconductor के अंदर आपको आप बताना है कि नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, ये आपको बताना है। तो सवाल को थोड़ा समझने की कोशिश करें कि शुरुआत में तो ये प्योर semiconductor ही है, ये intrinsic semiconductor ही है, जिसमें number density of hole, number density of electron बराबर ही हैं। और वहाँ आप जानते हैं intrinsic semiconductor के केस में N E equal to N H equal to N I होता है, तो वो वैल्यू दी गई है।
फिर उसको डोपिंग कर दिया जाता है और डोपिंग कर दिया तो अब ये एक्सट्रिंसिक semiconductor का केस हो गया। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि नंबर डेंसिटी ऑफ होल जो है वो इतना हो गया है। अब आपको नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन बताना है। तो एक्सट्रिंसिक semiconductor के केस के अंदर जो फॉर्मूला बनेगा वो फॉर्मूला बनेगा N E into N H equal to N I का स्क्वायर। एन ई कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा एन आई का square upon N H. Values रख दीजिए, एन आई की वैल्यू तो दी ही गई है आपको 1.5 into ten to the power sixteen और इसका स्क्वायर करना है आपने अपॉन एन एच कितना है 4.5 into ten to the power twenty two. अब जब आप इसे हल करेंगे तो नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो आएगा five into ten to the power nine, five into ten to the power nine पर क्यूबिक मीटर।